एक बार की बात है, एक नीला पक्षी था जो एक बड़े पेड़ पर घोंसले में पैदा हुआ था। वह जल्दी ही बड़ा हो गया और एक दिन उसकी मां ने उससे पूछा,
तुम अपने भाइयों और बहनों की तरह उड़ना क्यों नहीं सीखते?
मैं वास्तव में उड़ना चाहता हूँ, लेकिन मुझे डर लगता है।
छोटे नीले पक्षी ने उत्तर दिया। इसीलिए जब अन्य पक्षी अपने पंखों का परीक्षण कर रहे थे, नीला पक्षी अपने घोंसले में बैठा और उन्हें उड़ने का अभ्यास करते हुए देख रहा था। रात में वह सोचता कि उसके घोंसले के पीछे, बड़े पेड़ के पीछे क्या है।
माँ माँ, वहाँ क्या है?
वह अपनी मां से पूछता।
कुछ नहीं, अब सो जाओ और मुझे परेशान मत करो।
उसकी मां जवाब देती। हालांकि वह इस बात पर विश्वास नहीं कर पा रहा था कि बड़े पेड़ के पीछे कुछ भी नहीं है और जानता था कि उसे इसकी जांच करनी चाहिए, लेकिन पहले उसे उड़ना सीखना था। अगली सुबह छोटा नीला पक्षी गायब हो गया था। हर कोई हैरान था कि वह कहां था। कुछ नहीं, यह कुछ नहीं कहां है? यह कुछ नहीं क्या है? नीले पक्षी ने खुद से सोचा, मुझे पता लगाना चाहिए कि कुछ नहीं क्या है। क्या यह ऊंचा है? क्या यह नीचा है? क्या यह हरा है या क्या यह चमकता है? उसने खुद से पूछा। उसे अपने सवालों के जवाब चाहिए थे और चूंकि वहां कोई नहीं था जिससे वह पूछ सके, इसलिए उसने खुद ही जवाब खोजने का फैसला किया। जल्द ही वह नीले पानी के एक तालाब के पार उड़ गया। उसने ऐसा कुछ पहले कभी नहीं देखा था, लेकिन उसे यकीन नहीं था कि यह वही कुछ नहीं था जिसकी उसे तलाश थी। तुम क्या ढूंढ रहे हो? किसी ने उससे पूछा। कुछ नहीं, उसने जवाब दिया। ठीक है, तो मेरे साथ आओ, हरे पक्षी ने कहा, और इस तरह नीला पक्षी हरे पक्षी के साथ मिल गया। अचानक रंग बिरंगे पक्षियों का झुंड उड़ता हुआ आया। उन्होंने पूछा, तुम क्या ढूंढ रहे हो? हरे पक्षी ने जवाब दिया, कुछ नहीं। ठीक है, तो हमारे साथ आओ, रंग बिरंगे पक्षियों ने उत्तर दिया। हरे पक्षी ने अपने पंख फड़फड़ाए और झुंड में शामिल हो गया। तुरंत नीले पक्षी ने भी वही किया और उड़ने के अपने डर को भूल गया। वे ऊंचे उड़े, वे नीचे उड़े, वे यहां उड़े, वे वहां उड़े। उड़ना कितना अद्भुत है, नीला पक्षी चिल्लाया। जल्द ही उसके लिए घर वापस जाने का समय आ गया। जब वह घर वापस आया तो उसकी मां, भाई और बहनें चिंतित थे, लेकिन वे यह जानने के लिए भी उत्सुक थे कि वह छोटा नीला पक्षी क्या कर रहा है। तुम कहां थे? तुमने क्या देखा? तुम इतनी अच्छी तरह से कैसे उड़ पाए? मां चिड़िया ने पूछा। कुछ नहीं, नीले पक्षी ने अपने पंख फड़फड़ाते हुए उत्तर दिया। मेरे साथ आओ, नीला पक्षी चिल्लाया। वे साथ साथ ऊपर उड़े, वे नीचे उड़े, वे यहां उड़े और वे वहां उड़े, वे हर जगह उड़े।